रारसान दस बजे की शुरुवात इस वक्क की बड़ी खबर के साथ उदैपूर से मिल रही है दिन दहाडे आदिवासी महिला से गैंग रेप किया गया है इतना ही नहीं बिना साड़ी सड़क पर दोरते हुए पुलिस चौकी पहुंची है पिडिता पुलिस ने तुरंट FSL टीम बुला कर मोका मुआयना करवाया है गांव के कच्चे रास से पीहर जाती विवाईता के साथ इस वारदात को अंजाम दिया गया है पीछों से बाइक पर सवार होकर आये थे दो यूफकों पर आरोग भी लगाया गया है जैसे तैसे यूफकों के चंगों से छूट कर बिना साड़ी भागी है पेडिता थाने पहुंचकर इतला के बाद मोके पार पुलिस को साड़ी भी बरामत हो गई है पुलिस ने केस सर्च कर पेडिता का मैडिकल मुआयना करवाया है घतना के बाद दोनों परार हो गए हैं और उन परार आरोपियों की तलाश में चुटी है पुलिस आरोपियों की घड़ी भी पुलिस ने मोके से बरामत कर ली है एस पी मनोच कुमार ने एक से जादा लोगों की भूमिका यहाँ पर बताये इस वक की बड़ी और शर्मनाक खबर आप तक पहुचा रहे हैं एक बार फिर से शर्मनाक होता हुआ प्रदेश और उध्रपूर से बड़ी खबर जहां पर एक महिला के साथ गैंग ग्रेप हुआ है और जैसे तैसे महिला जो है पुलिस थाने पहुची लेकिन यह जानकारी मिल रही है कि वो बिना साड़ी ही दोड़ी लेकिन अपनी जान उसने बचाई गैंग रेप उसके साथ हुआ है और यह शर्मनाक खबर आप तक पहुचा रहे है आखिर कब इन खटनाओं पर लगाम लगेगी रवी शर्मा हमारे सही होगी उत्यापुर से जुड़ गए है इस वक की बड़ी खबर पर अपडेट लेते हैं रवी वाके में शर्मनाक खबर है लेकिन एक बार फिर से पूरा अपडेट पूरा खटना करम आप से जाना चाहेंगे बिल्कुल देखे पूनम जाहिर सी बात एक खटना करम है संसनी खेज मामला है और पुलिस ने इस मामले में कुछ लोगों को डेटेन भी किया है पुलिस पूरी पूस्ताच कर रही है पड़ताल कर रही है लेकिन सबसे बड़ी बात ये कि जो चौकी है पुलिस चौकी उसस इसमें बाइक सबार तीन बदमाश थे जिनमें से दो बदमाशों ने विवायता को पकड़ा और उसके बाद उसे खेट में ले जाकर उसके साथ दुशकर्म गैंग्रेप की जगतना हुई है बेहत शर्म सार कर देने वाली है पुलिस की जो टीमें है फैसल की जो टीमें है वो मौके पर पहुंची जरूरी साक्षे जो है वो वाम पर जोटाई है और सबसे बड़ी बाद यह कि बदमाशों के चंगुल से छूटकर विवायता ने खुद सीदे पुलिस चौकी पर पहुंचकर पूरे घटना करम की जानकारी दी और उसके बाद पुलिस एक्शन में आई तो एक तरीके से कहें तो कहीं न कहीं जो दुसाहर जो है बदमाशों का वो बढ़ता जा रहा है इस तरीके की घटनाय होना सरे आम सरे रहा और जिंद हाड़े की अगर घटनाय हो रही है तो जाईर इसकी बात है कि आम लोग जो है वो परिशान होंगे और पुलिस को जो आला अधिकारी है उनको इस वावत थोड़ा सा सजग और सम्विदनशील होना पड़ेगा इस तरह की घटनाय जो है और खातकर महिला अत्याचार महिला इंसा से जोड़ी जो घटनाओं में जिस तरीके से बहुतरी होई है तो यह जो चीजे है इन पर कही ना कहीं लगा कब लगेगी यह पूरा मामला आपने बताया पुलिस चौकी के पास ही हुआ है वाकी में परिशान करने वाली खबर है लेकिन जरह यह बताए कि कच्चे रास्ते से पेड़ित महिला पीहर जा रही थी और रास्ते में पूरा घटना करम हुआ था लेकिर कितने लोग थे क्य कि पुलिस जो यह कैती नजर आ रही है कि जादा लोगों की भूमिका इसमें हो सकती इसमें क्या अपडेट है इसमें पूरा घटना करम है इसमें और कौन लोग शामिल है और फिलाल तक जो एपसल की टीम है उसमें साच जुटाए हैं कुछ गड़ी और दूसरी चीजें जो हैं वो मौके से मिली हैं उनी के आदार पर वदमाशों को राउंड अप करने की कोशिश की जा रही है